हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ten reasons for low flow rate in centrifugal pump. यानी कि अगर आपके centrifugal pump का डिस्चार्ज फ्लो रेट कम हो गया है, डिस्चार्ज फ्लो रेट का मतलब होता है वो जितना वॉल्यूम में फ्लूइड को डिस्चार्ज करता है वो अगर कम हो गया है, या फिर अगर हम आसान भाषा में कहें तो आपका पंप कम पानी को पंप कर पा रहा है, तो उसके पीछे क्या-क्या रीजंस होते हैं ये इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। रीजंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि जब तक आपको रीजंस नहीं पता होंगे तब तक आप किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं कर पाएंगे। इससे जस्ट पहले मैंने एक वीडियो की है जिसमें eight reasons for abnormal sound in centrifugal pump के ऊपर वीडियो बनाई है, यानी कि centrifugal pump में एबनॉर्मल साउंड आने के क्या-क्या आठ कारण होते हैं। उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं और इस वीडियो के एंड पर भी मैं एंड स्क्रीन उसका दे दूंगा। तो सबसे पहला रीज़न जो है वो है कैविटेशन। कैविटेशन तब आता है जब आपका सक्शन प्रेशर जो है वो बहुत कम हो जाता है, यानी कि वेपर प्रेशर से भी कम हो जाता है। तब इसकी वजह से क्या होता है, वेपर बबल्स की फॉर्मेशन होती है आपके फ्लूइड में, और जब वो बबल्स कोलैप्स होते हैं तो हाई प्रेशर और हाई नॉइस के साथ कोलैप्स होते हैं, जिसकी वजह से वो इम्पेलर को डैमेज करते हैं, साथ में फ्लूइड के अंदर शॉक वेव प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से आपके जो फ्लो है पंप की वो भी रिड्यूस हो जाती है। इसका मतलब कैविटेशन की वजह से आपके पंप की डिस्चार्ज फ्लो रेट जो है वो कम हो जाती है। दूसरा रीज़न है स्ट्रेनर जाम्ड। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं स्ट्रेनर क्या होता है। centrifugal pumps में सक्शन लाइन में स्ट्रेनर्स का इस्तेमाल किया जाता है। स्ट्रेस, स्ट्रेनर जो है एक जालीनुमा संरचना होती है जो कि छन्नी की तरह काम करती है और ये डस्ट पार्टिकल्स को, फॉरेन पार्टिकल्स को पंप के अंदर जाने से बचाती है और वहाँ पर छान करके रखती है, स्टोर करती है, जिसे कि हमें समय-समय पर निकाल करके क्लीन करते रहना पड़ता है। यानी कि अगर आप उसे क्लीन नहीं करेंगे एक समय के बाद तो धीरे-धीरे ये उस जगह को ब्लॉक करने लग जाएगी, सक्शन लाइन को ब्लॉक करने लग जाएगी और जिससे कि आपका फ्लो रेट जो है वो कम हो जाएगा। नेक्स्ट रीज़न है ब्लॉकेजेस और रिस्ट्रिक्शंस। तो देखिए, आपके पंप में सक्शन या फिर डिस्चार्ज लाइन में कहीं पर भी अगर ब्लॉकेज हो गई है डेब्रीज की वजह से, कंटेमिनेंट्स की वजह से, किसी भी वजह से, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका फ्लो रेट जो है पंप का डिस्चार्ज फ्लो रेट वो रिड्यूस्ड हो जाएगा। तो ये भी एक रीज़न होता है पंप के डिस्चार्ज फ्लो रेट के कम होने का। चौथा रीज़न है एयर लीकेज। अगर आपके centrifugal pump में सक्शन साइड में कहीं पर भी अगर एयर लीकेज है तो वहाँ से क्या होगा, आपका पंप जो होगा फ्लूइड के साथ साथ वहाँ पर से एयर को भी सक्शन करना स्टार्ट कर देगा। यानी कि पहले जहाँ पर सिर्फ वा-, वाटर या फिर लिक्विड एंटर करता था उसके साथ में अब एयर भी मिक्स हो जाएगा, तो जिससे कि क्या होगा, आपका जो क्वांटिटी है वो कम हो जाएगा फ्लूइड का और पंप का डिस्चार्ज जो है वो कम हो जाएगा। अब ये एयर लीकेज सक्शन के कनेक्शन लाइंस में भी हो सकता है, जहाँ पर बोल्टिंग्स हो, प्रॉपर सीलिंग नहीं है तो वहाँ पर से भी हो सकता है, कहीं पे वॉल्व लगा है तो उससे भी हो सकता है, या फिर आपके centrifugal pump में ग्लैंड रोप्स लगी होती है वहाँ से भी लीकेज होने से भी हो सकता है। तो पंप में कहीं पर भी अगर गैप है जहाँ से एयर एंटर कर रहा है सक्शन साइड से, तो ये आपके फ्लो रेट को कम कर देगा। नेक्स्ट रीजन है वॉर्न और डैमेज इम्पेलर, यानी कि आपके centrifugal pump का अगर इम्पेलर जो है वो डैमेज हो चुका है, वियर आउट हो चुका है, तो इससे भी क्या होगा, आपके पंप का डिस्चार्ज जो है वो कम हो जाएगा। देखिए, समय के साथ साथ कोई भी चीज़ वियर आउट होते जाती है, साथ में पंप में कैविटेशंस की वजह से भी इम्पेलर बहुत ज़्यादा डैमेज होते हैं, तो डैमेज होने के बाद में वो उतने अच्छे से पंप नहीं कर पाएंगे, तो इससे क्या होगा, आपका डिस्चार्ज फ्लो रेट कम हो जाएगा। नेक्स्ट रीज़न है piping and system design issues. तो देखिए, किसी भी इक्विपमेंट के लिए डिज़ाइनिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपके पंप में अगर आपने जो आपका पाइप का डिज़ाइन है, जो भी वहाँ पर रेड्यूसर्स यूज़ किए जाते हैं, साथ में पाइप्स यूज़ किए जाते हैं, उनका dia, suction dia, discharge dia, ये सारी चीज़ें अगर प्रॉपर डिज़ाइनिंग से नहीं सेलेक्ट की है आपने, तो आपके पंप का डिस्चार्ज फ्लो रेट कम होगा। नेक्स्ट रीज़न है रिवर्स्ड इम्पेलर रोटेशन। अगर आपका इम्पेलर रिवर्स डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, यानी कि जिस डायरेक्शन में उसे रोटेट करना चाहिए उससे अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, तो वो फ्लूइड तो पंप करेगा लेकिन उसकी जो डिस्चार्ज कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी, यानी कि डिस्चार्ज फ्लो रेट आपका कम हो जाएगा। तो direction of rotation of impeller भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। नेक्स्ट रीज़न है एक्सेस क्लियरेंस। देखिए, पंप के इम्पेलर और केसिंग में बहुत ही कम क्लियरेंस होता है, रिंग्स लगी होती हैं, वियर रिंग्स वगैरह लगी होती हैं, तो धीरे-धीरे समय के साथ क्या होता है, इनका क्लियरेंस बढ़ता जाता है और जैसे अगर क्लियरेंस ज़्यादा बढ़ जाएगा तो आपके पंप का सक्शन और डिस्चार्ज कैपेसिटी जो है वो कम होता जाता है। तो ये भी एक रीज़न होता है लो डिस्चार्ज फ्लो रेट का। नेक्स्ट रीज़न है प्रॉब्लम इन वॉल्व्स, यानी कि अगर आपके पंप में वॉल्व्स आप जो यूज़ कर रहे हैं, अगर वो वॉल्व्स प्रॉपरली ओपन नहीं हो पा रहे हैं तो इसकी वजह से भी क्या होगा, आपका एरिया कम हो जाएगा, cross section area. Cross section area कम होने की वजह से आपका जो फ्लो रेट है वो कम हो जाएगा, चाहे सक्शन का वॉल्व हो चाहे डिस्चार्ज का वॉल्व हो, अगर वो प्रॉपरली ओपन नहीं हो पा रहा है किसी वजह से, आपको पता नहीं चल पा रहा है, तो फिर आपका जो फ्लो रेट है, डिस्चार्ज फ्लो रेट, वो कम हो जाएगा।
नेक्स्ट यानी कि टेंथ रीज़न जो है वो है डेब्रिज इन दी इम्पेलर। देखिए क्या होता है, वैसे तो स्ट्रेनर का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जो बहुत फाइन पार्टिकल्स होते हैं, जो स्टिकी डेब्रिज होती हैं, वो अगर पंप के इम्पेलर पर आ करके धीरे से स्टिक कर जाती हैं और धीरे धीरे लेयर बाय लेयर वो वहाँ पर कलेक्ट होती जाती हैं, जिससे कि आपके इम्पेलर में डेब्रिस की एक लेयर कलेक्ट हो जाती है, जिसकी वजह से आपका इम्पेलर जो है वो प्रॉपर फंक्शन नहीं कर पाता है और उसका डिस्चार्ज जो है वो आपका कम हो जाता है, पंप का डिस्चार्ज फ्लो रेट। तो ये थे टॉप टेन रीजंस जिसकी वजह से आपके centrifugal pump की डिस्चार्ज जो है, डिस्चार्ज फ्लो रेट वो कम हो जाती है या फिर रिड्यूस हो जाती है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।